ब्रेके बाद आपका स्वागत है हिमाचिर परदेश के ग्रामिन क्षेत्रों से तेज बरसाग में बुसकलन से प्रवावित सडकों के बीडियो ग्रामिन जनता के दौरा आजकर सोशल मीडिया पर खूब बाइरिल किये जा रहे हैं ग्रामिन लोगों का कहना है कि अब बरसाग थम चुकी है लेकिन ग्रामिन सडके बुसकलन से तूट चुकी हैं के जगा तो सडक ही गाइब है मातर पत्तर ही पत्तर नजराते हैं जिससे ब्लासपर के पांच गाम को जोनने वाली स्लोहा सडक और माकडी गाम को जोनने वाली सडक का वीडियो स्योशल मीडिया पर बाइर हो रहा है इन सडकों पर छोटे-छोटे स्कूल जाने वाले बच्चे भूसकलन से प्रभाबित सडक पर हाथ में डंडे पकड़ कर चटाने बड़े पत्रों पर चड़कर स्कूल पहुंचते हैं लोगों ने सरकार से मांग की है कि इन सडकरों की मरम्मत की जाए ताकि लोग रहत की सांस ले सके जिलापलासपुर के पांच गाउं को जोडने बाली सलोवा सडक और मांकटी गाउं को जोडने बाली सडक का वीडियो शोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा है इन सडकों पर छोटे छोटे स्कूल जाने वाले बच्चे भूस खलं से प्रभावित सडक पर हाथ में डंडे पकड़ कर चटानों पर बड़े बड़े पत्थरों पर चड़ कर स्कूल पहुंचते हैं ग्रामिन लोगों ने सरकार से प्रशासन से मांग की है कि अब बर्शात तो थम चुकी है लेकिन ग्रामिन रास्तों की हालत वैसे की बैसी ही है जगा जगा से तूटे हुए रास्ते किसी भी समय दुर्गटना का कारण बन सकते हैं लोगों ने सरकार से मांग की है कि इन सडकों की मुरम्मत की जाए ताकि लोग राहत की सांस ले सकें जबकि परदेश युबा कॉंग्रेस ने भी सरकार से इन सडकों की सीग्र मुरम्मत की मांग की है कि हरजन वस्ति और सभी गाओं को सड़क जो है वो में सड़क से जोड़ती है वहां पर जो स्कूल के बच्चें जो सड़क से जाते हैं उनको बड़ी परशानी का सामना करना पड़ता है बुजूर्गों को बड़ी परशानी का सामना करना पड़ता है कोई राद को बिमार हो को प्रिशाद्धी का सामना करना पड़े पिछले कुछ महीनों में वहाँ कुछ स्थानी लोगों जहां स्थानी लोगों की एक्सपायर हो चुके हैं क्योंकि कुछ बिमार लोग में सड़क तो पहुंचने सके अभी कुछ दिनों पहले वहां एक लड़की जो है वह सांप के रसने से जो है वो एक्सपायर होगी वो में सड़क तो पहुंचने पाई तो यह बहुत ही गंबीर विश्य है जिसे सरकार को दिखना चाहिए सरकार से मांग है कि इस और जल्दी ध्यान दें नहीं तो यह वा कॉंग्रिस धर्नापरदस्टन करेंगे जिसके सारी के सारी जिम् झाल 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